Welcome back, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल के टीजीटी पीजीटी कला के आज के इस वीडियो में। मित्रों 25 तारीख को आपकी पहली क्लास शुरू होगी। ये नोटिफिकेशन मैंने पहले ही अपने चैनल के माध्यम से आपको दे दिया है। तो आज पहली क्लास हमारी शुरू होने जा रही है आगामी LT.Grade की भर्ती जो आने वाली है उसको देखते हुए, जिसके जो है टॉपिक वाइज क्वेश्चन शुरू होंगे। और अभी मैं थोड़े से क्वेश्चनों की सीरीज लेके शुरू करूंगा और धीरे धीरे हम लोग अपनी स्पीड को पकड़ लेंगे। तो मित्रों अगर चैनल पर पहली मर्तबा हैं तो चैनल को subscribe करके नीचे बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। लाइक अगर पसंद आए तो शेयर और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो भी नए लोग हैं और जो भी पुराने लोग हैं जिनके जानने वाले कला में एंट्री करने वाले हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं। और आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और हमारा पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मित्रों कि प्राग ऐतिहासिक कला का जो अर्थ है वो क्या होता है। मित्रों प्राग ऐतिहासिक कला का अर्थ क्या होता है इन चारों में से? आधुनिक कला होता है, मध्यकालीन कला, सिंधु घाटी सभ्यता की कला या ऐतिहासिक कला के पूर्व की कला। तो प्राग ऐतिहासिक कला का जो अर्थ होता है मित्रों वो आपका होता है ऐतिहासिक काल के पूर्व की कला को हम कहते हैं प्राग ऐतिहासिक कला। ठीक है, प्री हिस्टोरिक जिसको बोलते हैं, ऐतिहासिक कला के पूर्व की कला को। ठीक है, और इसका मतलब ये हुआ प्राग ऐतिहासिक कला का अर्थ है कि जब मानव का अस्तित्व, यानी जो मानव थे वो अस्तित्व में थे। क्या थे? मानव जो थे वो अस्तित्व में थे, यानी प्राग ऐतिहासिक काल में जो थे मानव थे, लेकिन उसका कोई क्या था, लिखित प्रमाण नहीं था। यानी इस काल की कला में मानव तो थे लेकिन उनका कोई लिखित प्रमाण नहीं मिलता है, वर्णन नहीं मिलता है, उसे ही कहते हैं प्रागैतिहासिक कला। और उसी का अर्थ होता है ऐतिहासिक काल के पूर्व की कला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और दूसरे क्वेश्चन का जिक्र करते हैं हम लोग। तो दूसरा क्वेश्चन आपका पूछ रहा है फ्रेस्को काटब्रियन क्षेत्र संबंधित है। मित्रों फ्रेस्को काटब्रियन क्षेत्र इनमें से किससे संबंध रखता है? धार्मिक कर्मकांड से, आदिम गीत से, प्रागैतिहासिक कला से या मध्यकालीन कला से। तो मित्रों ये जो संबंध रखता है वो आपका रखता है प्राग ऐतिहासिक कला से। किससे? प्राग ऐतिहासिक कला से। सी इज द इसका राइट आंसर होगा, प्राग ऐतिहासिक कला से। और फ्रेस्को कैटब्रियन जो है मित्रों वो कलात्मक गुफाओं, इसका जो ये जो फ्रेस्को कैटब्रियन है इस गुफाओं का पता जो है 19वीं सदी में, किसमें? 19वीं सदी के जो है अंत में चला इसका पता। फ्रेस्को कैटरिन जो है क्षेत्र की जो कलात्मक गुफाएं हैं उसका पता 19वीं सदी के अंत में चला। और इसकी खासियत यह है कि इनकी गुफाओं के दीवारों तथा छतों पर अंकित चित्रों के रूप में प्रागैतिहासिक काल ठीक है, तक की प्राचीन सामग्री जो है सुरक्षित है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा प्रागैतिहासिक काल, सी राइट आंसर। अगला प्रश्न है मित्रों, भारत में प्राग ऐतिहासिक चित्र कहाँ प्राप्त हुए हैं? तो भारत में जो है प्राग ऐतिहासिक चित्र हमें जहाँ से प्राप्त हुए हैं मित्रों, उस जगह का क्या नाम है? तो मित्रों उस जगह का नाम है आपका सरगुजा। कहाँ नाम है? सरगुजा से हमको प्राप्त हुए हैं। भारत में प्रागैतिहासिक के चित्र सरगुजा से प्राप्त हुए हैं। ठीक है, अब जो सरगुजा है उसके बारे में वर्तमान में हम जिक्र करेंगे तो सरगुजा वर्तमान में यानी प्रेजेंट टाइम में जो है वो आपके छत्तीसगढ़ में है। ठीक है, छत्तीसगढ़ में जो है सरगुजा वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है और ये एक प्रसिद्ध स्थल है। ठीक है, जो बहुत ही प्रसिद्ध है। तो सरगुजा जो है वो प्रागैतिहासिक चित्रों जहाँ से प्राप्त हुए हिंदुस्तान में हमारे, वो सरगुजा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं मित्रों और अगले क्वेश्चन का जिक्र करते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि सीता बेगरा गुफा के निकट रामगिरी पर्वत पर कौन सी गुफा स्थित है? जोगीमारा की गुफा, बाघ गुफा, एलोरा गुफा या अजंता गुफा? तो सीता बेगरा गुफा के निकट जो है रामगिरी पर्वत है, वहाँ पे जो गुफा स्थित है मित्रों, उस गुफा का जो नाम है वो है जोगीमारा गुफा। और इस बार टीजीटी में हमारे क्वेश्चन भी था कि जोगीमारा गुफा स्थित है कहाँ, ठीक है, 2021 का हमारा ये क्वेश्चन था। तो जोगीमारा गुफा सीता बोगरा गुफा के निकट रामगिरी पर्वत के इस पास जो स्थित गुफा है उसका नाम है जोगीमारा गुफा मित्रों। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा क्या? ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और ये जो सीता बोगरा जो हम जानते हैं, तो सीता बोगरा गुफा के निकट जो है आपका जोगीमारा गुफा स्थित है, जिसे भारतीय चित्रकला का वरुण, ध्यान दीजिएगा, मंदिर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारतीय चित्रकला का वरुण मंदिर भी कहा जाता है इसे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की हम लोग जिक्र करते हैं कि अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है मित्रों कि प्राग ऐतिहासिक चित्रों का धरातल क्या है। देखिएगा, प्राग ऐतिहासिक चित्रों का जो है धरातल हमारा क्या है। तो मित्रों इस पांचवें क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर होता है वह आपका होता है ए शिला। क्या होगा? प्राग ऐतिहासिक चित्रों का जो धरातल है मित्रों वो हमारा है शिला। ठीक है, तो पांचवें का राइट आंसर जो होगा ए हो जाएगा। और शिला से मायने आपके जैसे अनेक चित्र प्रस्तर शिलाओं पर भी अंकित हैं। उसके अलावा प्रागैतिहासिक काल में जो है वो चट्टानों पर, ठीक है, चट्टानों की जो दीवारें हैं उन पे, चट्टानों की दीवारें, गुफाओं के जो फर्श हैं उन पे, या छतों पर बनाए गए हैं और अनेक चित्र जो है वो प्रस्तर शिलाओं पर भी बनाए गए हैं। इसलिए प्रागैतिहासिक चित्रों का जो धरातल है वो क्या है? शिला है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है कि प्राग ऐतिहासिक भारतीय चित्रकला किस सतह पर बनाई गई? लकड़ी के पटों पर बनाई गई, तालपत्रों पे, वृक्ष की छालों पे या चट्टानों पे? तो भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला जिस सतह पे बनाई गई मित्रों, उसका नाम है आपका चट्टानों पे। किस पे? चट्टानों पे बनाई गई। ठीक है, तो इसका आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, चट्टानों पे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है कि प्राग ऐतिहासिक चित्र है क्या? वो एक ग्रंथ चित्र है, गुहा चित्र है, कागज पर बने चित्र है या वस्त्र पर बने चित्र है? तो मित्रों प्राग ऐतिहासिक चित्र जो है वो क्या है? एक जो है हमारे गुहा चित्र हैं। अभी थोड़ी देर पहले हमने गुहा चित्र के बारे में जिक्र किया। तो प्राग ऐतिहासिक चित्र क्या है? एक गुहा चित्र है और जिसको आप इंग्लिश में कहते हैं केव आर्ट। केव आर्ट को हम जो है गुहा चित्र कहते हैं। तो ये जो गुहा चित्र है प्रागैतिहासिक काल में, ये किस लिए किए जाते थे? तो पाषाण युग में जो मनुष्य थे, यानी उस समय जो मनुष्य थे, वो अपने जो चारों ओर के जो वातावरण थे, चारों ओर का जो उनके वातावरण की समृद्धि को बनाए रखने के लिए, ठीक है, और अपनी विजय के इतिहास को व्यक्त करने की भावनाओं से वशीभूत होकर जो है इन चित्रकारियों का निर्माण वो करते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न का जिक्र करते हैं। तो अगला प्रश्न है आपका कि प्रागैतिहासिक शिला चित्रों का विषय क्या था? मित्रों प्रागैतिहासिक शिला चित्रों का जो विषय रहा है वो रहा है उपरोक्त इसमें सभी, यानी आखेट भी रहा है, पशु पक्षी भी और युद्ध भी रहा है। ठीक है, ये तीनों रहे हैं प्रागैतिहासिक शिला चित्रों के विषय। और इसमें जो है आखेट, युद्ध करते हुए तथा विजय के अवसर पर नृत्य करते हुए चित्र का भी जो है तत्कालीन मानव का मुख्य चित्रीय रूप विषय भी इसमें है। ठीक है, तो ये है आपका इसका राइट आंसर जो हो जाएगा डी, यानी आखेट के साथ पशु पक्षी और युद्ध के भी चित्र इसमें रहे हैं। इसके अलावा जो है स्त्री पुरुष पक्षी पक्षी चित्र की जो है अधियुगनी मानव की विषय वस्तु से संबंधित रहे हैं। ठीक है, और जादू टोने की अमूर्त भावनाओं से भी विकसित इसमें कुछ चित्र किए किए गए हैं। तो आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न का जिक्र करते हैं। तो मित्रों अगला प्रश्न पूछ रहा है कि प्राग ऐतिहासिक कला के चित्रों में सबसे अधिक चित्र किस प्रकार के मिले हैं? तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो आपका पूछना है कि प्रागैतिहासिक कला में जो चित्र मिले हैं वो ऊपर उपरोक्त सभी आपने ऊपर पढ़ा, युद्ध भी था, आखेट भी था, युद्ध भी था, पशु पक्षी भी थे, लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन पे, सबसे अधिक चित्र किस प्रकार के मिले हैं? पशुओं के चित्र मिले हैं या मनुष्यों के चित्र मिले हैं, आखेट के चित्र या औजारों के चित्र? तो मित्रों इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा सी, आखेट के चित्र। प्राग ऐतिहासिक कला में चित्रों के बहुत तरीके मिले हैं, पशु पक्षी युद्ध, लेकिन सबसे अधिक मात्रा में जो है वो आखेट का हमारे चित्र मिला है। आखेट मीन्स शिकार करते हुए, यानी शिकार का चित्र दृश्य जो है सबसे ज़्यादा मिला हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है कि प्राग ऐतिहासिक आदि मानव चित्रांकन के लिए कई तरह के रंगों का प्रयोग करता था, जिसमें अधिकतर रंग शामिल थे। तो प्राग ऐतिहासिक मानव जो है जब चित्रकारी किया करते थे, शिकार का सबसे ज़्यादा और भी सही चीज़ों का, तो उसमें जो है रंगों का प्रयोग करते थे। तो सबसे ज़्यादातर किस रंगों का जो है प्रयोग किया उन्होंने, शामिल किया अपने चित्रकारी में? तेल पेस्टल से, गेरू से, स्याही से या जल रंग से? तो मित्रों सबसे ज़्यादा उन्होंने इस्तेमाल किया गेरू। क्या किया? गेरू रंग का जो है उन्होंने सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया अपने चित्रों में चित्रकारी करने के लिए। ठीक है, तो इसका आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बी, दसवें का राइट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की तरफ हम लोग जो है रुख करते हैं। तो देखिएगा, और इसके अलावा एक चीज़ और बता देना चाहते हैं कि देखिए रंग ये जो है, इसके अलावा खड़िया मिट्टी और कई तरह के रंगीन मिट्टी उपयोग चित्र बनाने के लिए लोग करते थे प्रागैतिहासिक मानव जो थे। उसके अलावा आग जलाना सीखने के लिए वो जो है, जैसे मान लीजिए आग जलाना जब उन्होंने सीखा, आग जलाना, तो आग जलाना सीखने के लिए उन्होंने जो है हड्डी जो होता है, हड्डी, ठीक है, जो हड्डी होते थे उनको जा जलाकर, यानी आग जब जलाते थे तो उनके हड जो पशुओं के जो हड्डी थे उनको जलाकर जो है वो काला रंग बनाते। कौन सा रंग बनाते थे? हड्डियों को जलाने के बाद काला रंग भी बना लेते थे और काले रंग का भी जो है जो है इस्तेमाल करते थे। उसके अलावा लकड़ी के कोयले का भी प्रयोग करते थे, यानी लकड़ी जो जल जाती थी वो भी काला रंग हो जाता है, तो उसका भी, उसके अलावा जानवर की चर्बी मिलाकर, इन सभी को मिलाकर जो है वो अपने चित्रकारी को जो है किए हैं अपने दौर में प्रागैतिहासिक के। अगला प्रश्न है आपसे पूछ रहा है कि भारत में प्राग ऐतिहासिक चित्रित शैलाश्रय अधिकांश रूप में पाए गए हैं, कहाँ पे? मिर्जापुर में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में या इनमें से सभी जगह पे। तो जो भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्र चित्रित शैलाश्रय जो है पाए गए हैं मित्रों सबसे ज़्यादा अधिकांश रूप में, तो वो जो हमारे पाए गए हैं वो पाए गए हैं एमपी में, मध्य प्रदेश में। कहाँ पाए गए? सबसे ज़्यादा मित्रों मध्य प्रदेश में पाए गए हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की तरफ रुख करते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा आपसे पूछ रहा है कि यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमुख केंद्र कहाँ पर स्थित हैं? उत्तर स्पेन एवं दक्षिणी फ्रांस में, यूनान एवं मेसोपोटामिया में, उत्तरी फ्रांस एवं इंग्लैंड में या इटली एवं फ्रांस में। तो यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों के जो प्रमुख केंद्र हैं वो कहाँ पर स्थित रहे हैं, ये हमारा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो मित्रों इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का, वो आपका हो जाएगा ए, उत्तरी स्पेन और दक्षिणी फ्रांस में जो है प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमुख केंद्र यूरोप में स्थित हैं, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न का जिक्र करते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है कि विश्व स्तर पर प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमुख केंद्रों में से नहीं है, यानी विश्व स्तर पर जो प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमुख केंद्र हम पाए हैं, पाए गए हैं, उसमें कौन सा नहीं है? भारत नहीं है, ब्राज़ील नहीं है, फ्रांस नहीं है या अमेरिका नहीं है। तो मित्रों क्वेश्चन नंबर तेरह का जो आपका राइट आंसर होता है वो होता है आपका डी, अमेरिका नहीं है। क्या नहीं है? अमेरिका नहीं है। इसके अलावा विश्व स्तर पर ये जो भारत भी है, ब्राज़ील भी है और फ्रांस भी है, इसके अलावा आपका जो है अर्जेंटीना भी है, ठीक है। अर्जेंटीना में कुएवा डे लास मानोस नाम का एक जगह है। उसके बाद इंडोनेशिया भी है, नाम सुनते रहिएगा, अगर मैं लिख भी नहीं रहा हूँ तो नाम सुनते रहिएगा। इंडोनेशिया है, लुबांग जेरेजी सालेह एक जगह है वहाँ पे। स्पेन में अल्टमीरा व कैटाब्रिया है जो स्पेन में है, आप पता ही है अल्टमीरा की गुफाओं के बारे में, ठीक है। उसके अलावा जो है स्पेन में है, स्पेन में जो है आपका rock art of the Liberian Mediterranean basin है, वहाँ पे है। इजिप्ट में है, ठीक है। इंडोनेशिया में मारोस गुफाओं में है। इस तरह से अल्जीरिया में है, दक्षिण अफ्रीका में भी है, तो कैलिफोर्निया में भी है। तो इन जगहों पे जो है विश्व स्तर पर चित्रों के प्रमुख केंद्र हैं, लेकिन अमेरिका नहीं है, ठीक है। तो ये जितना नाम मैंने बताया है ये सभी जो है उसमें शामिल हैं केंद्रों में। अगला प्रश्न है कि मेसोपोटामिया का अर्थ क्या होता है? मित्रों दो नदियों के बीच की सभ्यता को कहते हैं मेसोपोटामिया, दो नदियों के किनारे की सभ्यता को, या दो नदियों की सभ्यता को ही सिर्फ कहते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों चौदह नंबर क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, दो नदियों के बीच की सभ्यता को हम कहते हैं मेसोपोटामिया। और वो दो नदियों का नाम क्या है मित्रों? वो है दजला और फरात। क्या है? दजला और फरात, यही दो नदियां हैं जिनके बीच में पनपी सभ्यता है मेसोपोटामिया की सभ्यता, ठीक है। आइए मित्रों, अगर वीडियो पसंद आए और आपको अच्छा लग रहा हो तो कमेंट्स अच्छे अच्छे करिएगा ज़रूर, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और जो हमारे मित्र भाई नए जुड़े हैं उनको जो है जो है यही कहना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और ये क्लास जो है डेली आपकी रात में आठ बजे चलती है और आठ बजे आपको ये वीडियो मिलता रहेगा। बस यूट्यूब पे आपको बने रहना है। ये क्लास आपके यूट्यूब पे फ्री चलती है, कोई पेड बैच नहीं है आपका। और मुझे धोखा देने वाला काम नहीं मैं करता हूँ कि पेड बैच लिया, पैसा लिया और उसमें आपको कुछ नहीं अवेलेबल कराया, इस तरह का मुझे काम नहीं करना है। इसलिए मैं जो है यूट्यूब पे बस आपको जुड़े रहना है और डेली आपको वीडियो देखना है। आपको खुद पे खुद जो है तैयारी बेहतरीन हो जाएगी, किसी भी पैसे की ज़रूरत नहीं है, बस आपको वीडियो देखना है, ठीक है। तो चलिए मित्रों, मेसोपोटामिया की सभ्यता किस देश की है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा पूछ रहा है, पाकिस्तान की है, इराक की है, अफगानिस्तान की है या ईरान की है? तो मित्रों, मेसोपोटामिया की सभ्यता जिस देश की है उस देश का नाम है इराक। क्या नाम है? इराक उस देश का नाम है जो मेसोपोटामिया की सभ्यता है, ठीक है। तो ये पंद्रह का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए पूछ रहा है आपसे कि सिलेंडर सील का संबंध निम्न में से किस कला से है? मिस्र की कला, भारत की कला, ईरान की कला या मेसोपोटामिया की कला? तो मित्रों, सिलेंडर सील का जो संबंध है हमारा वो जिससे है वो है मेसोपोटामिया की। कौन सी कला है सिलेंडर सील का संबंध किस कला से है? तो मेसोपोटामिया की कला से है। और आपको मैं बता दूं कि जो सिलेंडर सील शब्द है जो है ये पैंतीस सौ, पैंतीस सौ, ठीक है, ईसा पूर्व, ठीक है, पैंतीस सौ ईसा पूर्व के आसपास सिलेंडर सील का आविष्कार हुआ था। इस सिलेंडर सील शब्द का आविष्कार हुआ था। और यह, यह क्या था? यह एक बेलन था। क्या था मित्रों? यह एक बेलन था और पैंतीस सौ ईसा वर्ष पूर्व यह हुआ था, जिस पर जो है चित्र उकेरा गया था। ये पैंतीस सौ ईसा पूर्व हुआ था सिलेंडर सील, और वह एक बेलन था जिस पे चित्र उकेरा गया था, जिसे गीली मिट्टी का रोल करके तस्वीरों में कहानी को उत्कीर्ण जो है उत्कीर्ण किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा और भी सारे उदाहरण हैं सिलेंडर सील के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न का जिक्र करते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है कि तूतनखामेन का संबंध निम्न में से किस देश से रहा है? ठीक है, तूतनखामेन का संबंध निम्न में से किस देश से रहा है? मिस्र से रहा है, इटली से, इराक से या मेसोपोटामिया से? तो मित्रों सत्रह नंबर क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मिस्र से। जो तूतनखामेन का संबंध रहा है वो क्या रहा है? वो मिस्र से रहा है, ठीक है। जो जिसको जो है ए, आपको मैं एक और बात बता देना चाहता हूँ इसके बारे में कि ये जो तूतनखामेन है वो मिस्र का एक पैरो रहा है। क्या रहा है? सॉरी, पैरो कह रहे हैं, फैरो रहा है। मिस्र का एक फैरो रहा है। जो फैरो जो है वो प्राचीन मिस्र के शासकों के लिए एक आधुनिक चर्चाओं और इतिहास के प्रयोग किए जाने वाला एक शब्द है ये, ठीक है, फैरो, ठीक है। तो यही इसका तूतनखामेन का संबंध जो है वो मिस्र से है।
ठीक है, और जो तूतनखामेन जो थे वो एक क्या था, वो एक इंसान था मित्रों। ये जो नाम संबंध है तूतनखामेन, ये जो था एक इंसान था जिसकी मृत्यु 19 वर्ष की आयु में, 19 वर्ष की आयु में जो है 1324 ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई, 19 वर्ष की आयु में उसके आसपास हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न का जिक्र करते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है कि सुमेरियन सभ्यता किस नदी के तट पर विकसित हुई? जो सुमेरियन सभ्यता है वो कौन सी नदी के तट पर विकसित हुई है? नील नदी के, यांगस्तजे नदी के, या यूफ्रेट्स के, या सिंधु के? तो मित्रों 18 नंबर क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, यूफ्रेट्स। किस नदी पे सुमेरियन सभ्यता विकसित हुई थी? तो यूफ्रेट नदी पे सुमेरियन सभ्यता जो है वो विकसित हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न का जिक्र करते हैं हम लोग। तो अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है कि लघु मोहनजोदाड़ो इनमें से किसे कहा जाता है? ठीक है, लघु मोहनजोदाड़ो किसे कहा जाता है मित्रों? लोथल को कहा जाता है, मेसोपोटामिया को, प्रागैतिहासिक कला को, या इनमें से किसी को नहीं? तो लघु मोहनजोदाड़ो मित्रों इनमें से किसको कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाता है 19 का, वो हो जाता है आपका ए, लोथल को। किसको कहा जाता है? लोथल को जो है लघु हड़प्पा, यानी इसको लघु हड़प्पा भी कहा जाता है या लघु मोहनजोदाड़ो भी कहा जाता है लोथल को। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से रखिएगा कि कोई TGT PGT में इस तरह के घुमा के क्वेश्चन पूछे गए थे इस बार। और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन मैंने पहले बताया मित्रों कि शुरुआत है आज, और आज से हम शुरू कर किए हैं जो है 25 तारीख से नोटिफिकेशन में। तो आज हमने जो है 20 क्वेश्चनों की सीरीज ली है। धीरे धीरे मैं जो है क्वेश्चनों को बाद में बढ़ाऊंगा, लेकिन अभी धीरे धीरे अपनी स्पीड को हम लोग शुरू करते हैं, कुछ कम समय को लेते हुए, वीडियो लंबा ना करते हुए। तो आखिरी क्वेश्चन आपका पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नगर हड़प्पा संस्कृति का जो है नहीं है, यानी हड़प्पा से इनमें से कौन सा नगर जो है संबंध नहीं रखता है? लोथल, कालीबंगा, बनवाली या गिरिनगर। तो कौन सा जो है मित्रों इसमें से हड़प्पा संस्कृति से संबंध नहीं रखता है? तो मित्रों इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, गिरिनगर। क्या नहीं रखता है? गिरिनगर जो है हड़प्पा संस्कृत, यानी जिसको हम इंडस वैली सभ्यता भी कहते हैं, इंडस वैली सभ्यता हड़प्पा को कहते हैं, ठीक है, से संबंधित स्थल नहीं था। ठीक है, जबकि लोथल, कालीबंगा और बनवाली, यानी ये जो तीनों हैं मित्रों, ये सिंधु सभ्यता के जो है प्रमुख स्थलों में से हैं। क्या है? प्रमुख स्थलों में से हैं, सिर्फ गिरिनगर को छोड़कर। लोथल जो है आपका पता ही गुजरात में है, ठीक है, कालीबंगा जो है वो राजस्थान में है, और बनवाली जो है मित्रों ये हरियाणा में है। ठीक है, और ये जो गिरिनगर की बात कर रहे हैं, ये गिरिनगर जो है हमारा ये कर्नाटक में है। ठीक है, तो ये किसका? हड़प्पा संस्कृति का, यानी इंडस वैली का सभ्यता का हिस्सा नहीं है। तो मित्रों कैसी लगी आज की हमारी वीडियो और कैसा लगा आज का हमारा बताया गया ये 20 क्वेश्चन, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर बनता है। अगर अच्छा लगे शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जो आपके नए दोस्त मित्र जुड़ेंगे उनके लिए। और जो है subscribe करके बेल आइकन दबा के रखिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन रोज़ाना रात आठ बजे डेली वीडियो का मिलता रहे। ठीक है, तो चलिए मित्रों आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन। तब तक के लिए।